क्या अपने कॉरोना वाइरस से पीडित लोगों को सड़क पे चलते चलते एकदम से कॉलाक्स होके गिरते हुए और हाथ में छेद वाली फोटो देखी है जिसको कॉरोना वाइरस का सिम्टम बताया जा रहा है या फिर वो कॉरोना वाइरस फिलाने वाली वो चमगादड का सूप पीती हुई लड़की ये सब वीडियो सोशल मीडिया पे वाइरल हो रही है आप क्या सोचते हैं ये सब सच है इस वीडियो में इनी सब र्यूमर्स का परदाफाश करूँगी बने रहेंगे मेरे साथ एंड तक कोई भी बड़ी न्यूस के र्यूमर्स तो फैलते ही हैं चाहे वो लोगों की अवेरनेस कम होने की वज़े से हो या फिर कुछ लोग की खुराफाद सोच से फिलाए होई र्यूमर्स हो पर ये जानना की कौन सी न्यूस सच है जो हमारे कानों में पढ़ रही है और कौन सी न्यूस जूट है यानि की र्यूमर्स है इसके लिए अवेर होना बहुत जरूरी है जिस कौरोना वाइरस ने अब इंडिया में भी हाहा कार मचा दिया है उसके मारबारे में भी मेरे सामने बहुत सारे र्यूमर्स आई है जिसकी सचाई मैं आपके सामने लेकर आई हूँ पहला र्यूमर्स जो सुनने में आ रहा है वो ये है कि चाइना के वुहान में रहने वाली एक लड़की वैंग मियूंग से ये वाइरस फैला है इस बात में 100% सुचाई नहीं है दरसल ये एक ट्रैवल ब्लॉगर है और सोशल मीडिया पर एक ओनलाइन ट्रैवल शो चलाती है चाइना में लाक्स में उसके शो के फॉलोवर्स है और वो लेडी चाइना में कितनी फेमेस है उसका वाइडिया आप इस बात से लगा सकते हैं कि Forbes ने उसको टॉप 30 यंग इंट्रोपरिनेर्स में नॉमिनेट किया था क्योंकि ये एक ट्रैवल ब्लॉगर है तो एक Western Pacific Ocean के पलाओ नाम के एक आईलेंड पे शूटिंग के लिए गई थी वहाँ के लोग चमगादर यानि की बैट्स को खाते हैं और सूप बना कर पीते हैं बस वहीं कि अपने एक हरकत की वज़े से ये इन रियूमर्स का शिकार हो गई वो अपने विवर्स को दिखाना चाहती थी कि वहाँ के लोग कैसे चमगादर खाते हैं इसलिए उन्होंने भी वहाँ बैट के सूप को पीने का अपना एक वीडियो शूट किया पर उन्हें ये नहीं पता था कि ये बैट का सूप पीना उनको कितना महेंगा पड़ जाएगा दूसरा रियूमर्स काफी जगा सोशल मीडिया पर मैंने छेद वाले हातों की फोटो वायल होती देखी है जो देखने में काफी स्केरी है और ये इस तरह सर्कुलेट की जा रही है जिससे की लोगों में इसके विज़े डर फैल रहा है मैं आप कोई बताना चाहती हूँ कि आप इस तरह की पिच्चर्स पे ट्रस्ट ना करे कोरोना वायरस की सिम्टम्स इस तरीके के बिल्कुल भी नहीं है ये इस पिच्चर सिरफ अटेंशन सीख करने के लिए सर्कुलेट की जा रही है आप कोरोना वायरस की सिम्टम्स से अवेर रहे हैं इसके सिम्टम्स की उपर मैंने एक डिटेल वीडियो अपने चानल पे डाली हुई है जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आप उन वीडियो को एक बड़ जरूर देखें तीसरा रियूमर जो लोगों को सबसे जादा डरा रहा है मैं बात कर रही हूं उन वीडियो की जिसमें लोगों को एकदम अटाक साने से जमीन पे गिरते हुए दिखाया जा रहा है इन रियूमर्स में ऐसा बताया जा रहा है कि लोग रोड्स और स्ट्रीट्स पे मरे हुए मिल रहे हैं पर ऐसी बातों पे आप विश्वास ना करें इन में जादर रियूमर्स होते हैं कुछ शरार्ती लोग है हमारी सुसाइटे के जो इस तरह की रियूमर्स को फिलाते हैं कॉर्णा वाइरस से सडन अटाक से डिथ नहीं होती है ये धीरे धीरे हमारी बोडी में फैलता है हाला कि अगर टाइम पे मेडिकल एड मिल जाए तो इसका इलाज भी किया जा सकता है चाइना में अभी तक 500 जादा लोगों का इलाज करके उन्हें घर वापिस भेज दिया गया है चौथर यूमर्स ये है कि ऐसा कहा जा रहा है कि कॉरणा वाइरस समान चूने से भी फैल सकता है और वहीं इंटरनेट पर भी तमाम लोगों ने इस सवाल को पूछा है कि क्या चाइना के वुहान या दूसरे हिस्से जो कि इस वाइरस से इंफेक्टेड है वहां से एक्स्पोर्टेट समान को चूने से ये वाइरस फैल सकता है तो इसका जबाब ये है कि अभी तक ऐसा कोई प्रूफ सामने नहीं आया है जिसके बेसिस पे ये प्रूफ किया जा सक है ये बात इसलिए भी रियूमर्स के तरह सामने आ रही है क्यूंकि साल 2003 में चाइना ने सार्स नाम के एक वाइरस को टैकल किया था जिसमें दुनिया भर में 700 जादा लोगों की जान चली गही थी सार्स केस में ये पाया गया था कि किसी चीज या जगे को अगर आप छूते हैं जहां पे इंफेक्टेड इंसान ने खासी या फिर छीक मारी हो तो ये वाइरस आप तक पहुँच सकता है और आपको इंफेक्ट कर सकता है अब तक कोरोना वाइरस के मामले में ये बात सामने नहीं आई है और अब तक जो केसिस देखने में आए हैं उसमें यही देखा गया है कि कोई इनसान इस वायरस से तभी इंफेक्ट होता है जब वो एक infected person के contact में आता है पांचवार यूमर एक मज़दार news जो कुछ दिन पहले viral हो रही थी कि चाइना इस वायरस पे बुहान शहर के पास laboratory में research कर रहा था और चाइना का मकसद था कि सही time आने पर दूसरे देशों एक खिलाफ इस वायरस को use किया जा सके और गलती से ये वहीं फैल गया मैंने जब इस topic पे research की तो मेरे सामने ऐसी कोई भी authentic news reliable source से नहीं आई जिसमें ये prove हो सके कि ये बात सच है तो friends आप इन rumors पे trust ना करें और reliable sources से दी गई news को ही rely करें छटा rumor एक funny rumor है जो सुनने में आया था कि कॉरणा बीर पीने से भी वायरस फैलता है hats off to those people जितना खुराफाती सोचते हैं ये rumor ऐसे फैला इंडिया में कि कॉरणा बीर की consumption और demand तक कम होगी इस rumor को फैलने के बाद साथवा rumor मैंने कुछ लोगों के ऐसे comments भी देखे हैं कि vegetarian लोगों को ये virus नहीं फैलता नहीं नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है initial research में ये जरूर सामने आया था कि ये virus साप या चमगादर जैसे animals से इंसानों में आया है लेकिन अब ये communicable होने की वज़े से human to human ही फैल रहा है तो आपकी eating preference matter नहीं करती है अगर आप infected person एक contact में आते हैं तो ये virus आपको हो सकता है किसी particular type के खाना खाने से ये नहीं होता जो भी food आपकी regular diet का part है आप बे फिकर होके खाईए आठवा एक rumor coronavirus जब शुरु शुरू में फैला था उस time सुनने में आया था कि इंडिया में Tamil Nadu में किसी doctor ने ये claim किया है कि उनके पास हर्मल medicine के form में coronavirus का तोड है ऐसी किसी भी तरह की news पे दूर दूर तक rely करना possible नहीं है क्योंकि किसी भी international agency या organization उसको approve नहीं किया है हाला कि अब सुनने में आ रहा है कि Thailand ने इसका तोड निकाल लिया है Thailand के doctors ने HIV, AIDS और flu के drugs का cocktail combination बनाया और उसके positive results दिख रहे हैं अब इस drug को Chinese Health Authority से बात करके Wuhan के मरीजों पे apply करने की बात हो रही है last time में आप से यही कहूंगी कि आप किसी भी type के rumors पे believe ना करे और डर के रहने कि बिल्कुल जुरुरत नहीं है अगर आपके घर के आसपास या फिर कभी travel करते हुए या कभी mask पहने हैं कोई Chinese दिख जाए तो इसको शक की निगा से मत देखिएगा क्योंकि जो भी कोई coronavirus से infected है उनको isolation या फिर quarantine में रखा जा रहा है be respectful to others and be aware of the situation about coronavirus भारत में coronavirus की जांगरुकता की मुहीम में मेरा हिस्सेदार बनने के लिए आप सभी का तह दिल से धन्यवार अगर आपने भी मेरे बताये गए rumors को कहीं सुना था या social networking sites पे देखा था तो मुझे नीचे comment करके जरूर बताईएगा आप से एक request है कि coronavirus की awareness फैलाने के लिए जादे से जादा लोगों तक एफ वीडियो पहुँच जाए इसमें मेरी help करो और इसको जादे जादा share करो ताकि लोग इन rumors पे believe ना करें और coronavirus के deadly रूप को समझें और अपना ध्यान रखें दोस्तों, coronavirus पे मेरी आठवी वीडियो है इससे पहले वाली वीडियो से मैंने coronavirus को बहुत अच्छे से explain किया है fact उसके सारे बताएं है तो अगर अभी तक आपने वो नहीं देखिए उनका link में इसे description box में डाला है उनको भी आप इस वीडियो को देखने के बाद और अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे एक लाल रंग का बटन है उसको दबा के मेरे चानल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि मेरी सभी लेटस वीडियो की अपडेट्स आप उस अबसे पहले मिल जाएं तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंटिल देन अपन और अपनों का ख्याल रखे उन्हें धेर सारा प्यार करें शेर दिस वीडियो इफ यू केर फॉर हूमन लाइफ